आप सभी पीएफ मेंबर्स को पता है कि अभी न्यू अपडेट होने के बाद epf passbook का जो पोर्टल है, epf passbook का जो फॉर्मेट है बिल्कुल चेंज हो चुका है। सो, आप में से काफ़ी पीएफ मेंबर्स का कमेंट आ रहा है, कमेंट ये आ रहा है कि ये बैलेंस विड्रॉल करने के लिए रिक्वेस्ट सबमिट करते हैं तो आपका जो रिक्वेस्ट सबमिट होता है या आपकी क्लाइम जो सेटल होता है, सेटल कितना पैसा होता है, तो ऑप्शन आपको कहाँ पर देखने को मिलेगा, ये आपको देखने में प्रॉब्लम आ रहा है। तो इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ कि आपका पीएफ बैलेंस सेटल हुआ है तो कितना पैसा सेटल हुआ है और आपका क्लेम रिजेक्ट हुआ है या सेटल हो गया है, आप किस तरीके से पता कर सकते हैं, जान सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको बारीकी से समझाने वाला हूं, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक जरूर देखना और जानकारी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा। चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आपको ईपीएफ यून रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी सुझाव है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या मेरा instagram ID technicalmithunindia screen पर शो कर रहा है, आप मैसेज कर सकते हैं। साथ में प्लीज़ फॉलो भी कर लेना या इंस्टाग्राम की आईडी का जो लिंक है आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपको इस पोर्टल पर आने के बाद आपको अपना फ़ोन पर डेस्कटॉप मोड को ऑन कर लेना है। डेस्कटॉप मोड को ऑन करने के लिए आपको यहाँ पर राइट साइड में थ्री डॉट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट आपको डेस्कटॉप साइट पर चेकआउट कर देना है। इससे क्या होगा दोस्तों कि लैपटॉप या पीसी पर जिस तरीके से पेज ओपन होता है बिल्कुल सेम उसी तरीके से आपकी मोबाइल पर भी पेज ओपन हो जाएगा। जैसे कि डिस्प्ले पर आप देख सकते हैं बिल्कुल फुल पेज ओपन हो चुका है ईपीएफ पोर्टल की। तो नेक्स्ट आपको यहाँ पर अपना डिटेल्स को फिल करना है, UAN number, password with captcha. Captcha आपको समझ में नहीं आता है, रिफ्रेश बटन पर क्लिक करके आप कैप्चा को चेंज कर सकते हैं। अपना डिटेल्स इंटर करने के बाद नेक्स्ट साइन इन पर क्लिक करेंगे। इंटरफेस कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर आपको थ्री डॉट देखने को मिल रहा है, यहाँ पर थ्री लाइन पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर क्लेम ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इस तरीके से आपको इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लेम समरी और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा टोटल क्लेम, यानी आप कितने बार पीएफ बैलेंस विड्रॉल करने के लिए रिक्वेस्ट सबमिट किया है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं अप्रूव सेटल क्लेम्स, यानी इनका जो रिक्वेस्ट है कितने बार सेटल हुआ है पीएफ बैलेंस, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं रिजेक्ट क्लेम्स, तो यहाँ पर इनका जो रिक्वेस्ट है दो बार कैंसिल हो चुका है, यानी रिजेक्ट कर दिया ईपीएफ की तरफ से। नेक्स्ट आपको यहाँ पर नीचे आ जाना है, यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लेम डिटेल्स और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा पेंडिंग क्लेम्स, सेटल क्लेम्स और यहाँ पर रिजेक्ट क्लेम्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। आपका जो पीएफ बैलेंस सेटल हुआ है आपको चेक करने के लिए यहाँ पर आपको सेटल क्लेम ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही इंटरफेस कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर नीचे की तरफ आपको स्लाइड करना है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इन आपने आपका पीएफ अकाउंट से कितना बार पैसा निकलने के लिए रिक्वेस्ट किया है, सब कुछ आपको यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने हाईलाइट किया हूँ, यहाँ पर मैं आपको डेट भी दिखा दूंगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं और जो है सेटल हो चुका है, बैलेंस भी आ चुका है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ग्यारह नंबर में मैंने यहाँ पर देख, यहाँ पर आप देख सकते हैं इनका क्लेम आईडी यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, यूएन नंबर, और यहाँ पर आप देख सकते हैं फॉर्म थर्टी वन इनलेस पारा के जरिए हमने पीएफ बैलेंस रिक्वेस्ट सबमिट किया था। और यहाँ पर आप देख सकते हैं पच्चीस हज़ार चार सौ रुपये सेटल हुआ है।
और यहाँ पर आप डेट भी देख सकते हैं सोलह तीन दो हज़ार तेईस। मैं आपको थोड़ा सा जूम करके दिखा दूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पच्चीस हज़ार चार सौ रुपये सेटल हुआ है सोलह तारीख तीसरा महीना 2023 को। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से आप अपना सेटल हुआ बैलेंस यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं। क्लेम को चेक करने के लिए यहाँ पर आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको क्लेम्स ऑप्शन पर क्लिक करना है। नेक्स्ट आपको ये पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको सेटल क्लेम ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर नीचे आपको देखने को मिल जाएगा कि आपका जो क्लेम है कितना सेटल हुआ है। तो इसी तरीके से आप चेक कर सकते हैं कि आपका जो रिक्वेस्ट है सेटल हो गया है, तो आपका पीएफ बैलेंस कितना सेटल हुआ है या कितना पैसा आपकी बैंक अकाउंट में आया है, यहाँ से आप जान सकते हैं। तो यही एक जानकारी आप लोगों के साथ शेयर करना था। I hope पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आपसे फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।